हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। देखिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले बहुत ही खास, बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही स्पेशल, यानी कि दोस्तों आज हम बात करने वाले एक ऐसे खास टॉपिक की जो आपके लिए काफ़ी स्पेशल होने वाला है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे प्रकृति कुछ घंटों में आपको किस तरह की खुशखबरी देने वाली और किस तरह की खुशियाँ आपके कदमों में आने वाली और किस तरह से आपका अच्छा समय अब शुरू होने वाला है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। शुरुआत करेंगे बिना किसी देरी के हर हर महादेव का नाम लेकर। देखिए स्क्रीन पर आपको दो फ्लावर दिखाई दे रहे होंगे। देखिए फर्स्ट पिंक में, सेकंड जो है ब्लू कलर में, दोनों में से जो भी आपको अच्छा लगे जल्दी से उसे चूज़ कर लीजिए। शुरुआत करते हैं। फर्स्ट नंबर यानी कि लाइट पिंक कलर जिन्होंने चूज़ करा है, देख लेते हैं अगले कुछ घंटों में आपको क्या खुशखबरी मिलने वाली है, किस तरह का समय आपके जीवन में शुरू हो चुका है, क्या कुछ अच्छा होने वाला है, किस तरह का टेंशन जो आपके साथ क्रिएट हो रहा था अब सॉल्यूशन आपको मिलने वाला है। तो चलिए देख लेते हैं अगले कुछ घंटे आपके लिए कैसे रहेंगे, किस तरह से तरक्की के योग आपके लिखे हुए हैं, क्या कुछ चीज़ों का ध्यान आपको रखना चाहिए, क्या फीलिंग्स हो रही है, Tarot कार्ड क्या कह रहे हैं। Tarot कार्ड यही कह रहे हैं कि दूसरों की समस्याओं को सुलझाने में आपका वक्त ज़ाया हो सकता है। परिवार के लोगों को आपसे मदद की अपेक्षा रहेगी। आर्थिक पक्ष अगले कुछ दिनों के लिए कमज़ोर रहेगा, लेकिन चिंता ना करें। यदि डिसिप्लिन रखा जाए तो इसे सुधारा जा सकता है। काम पर फोकस बढ़ाने की ज़रूरत है। आपको प्राप्त हुए किसी भी काम को आप नज़रअंदाज ना करें। कठिनाइयों का आपको सामना करना पड़ेगा। आप जितना अधिक खुद को कमज़ोर बनाएंगे उतनी समस्याएं आपकी बढ़ती जाएगी। परिवार के लोगों की समस्याओं को दूर करते समय काम नज़रअंदाज ना हो, इस बात का भी ध्यान रखें। महिलाओं के लिए मिश्रित फलदायक समय है। घटने वाली किसी भी घटना का असर आपको भावनात्मक रूप से ना हो, इस बात का ध्यान रखें। जिस प्रकार से आप काम करते हैं उसके आदर्श मानकर अन्य लोग भी कोशिश करेंगे। नकारात्मक बातों के प्रभाव से खुद को निकालें। परिस्थिति को स्पष्ट रूप से समझना होगा। जिन लोगों के साथ आप दूरियां बना रहे हैं उनके पक्ष को समझने की कोशिश करें। एक दूसरे के लिए गलतफहमी ना रखें। अपने काम से किसी को तकलीफ ना हो, इस बात का भी ध्यान रखें। फिलहाल अंतिम निर्णय तक पहुंचना आपके लिए संभव नहीं होगा, लेकिन समस्याओं को देखने का नज़रिया बदलने से आपकी तकलीफ दूर होगी। आध्यात्मिक बातों की तरफ झुकाव बढ़ेगा। कुछ काम वक्त के अनुसार करें। करियर के लिए प्रसन्नता बढ़ेगी, बड़ी सफलता मिलने के योग हैं और अगले कुछ घंटों में करियर से रिलेटेड जो प्लेटफॉर्म आपके लिए, जो हिंट आपको मिलने वाली है, वो आपके लिए बहुत स्पेशल होने वाली है। बहुत सारे अवसर अब आपके जीवन में आने वाले हैं। अवसर को बिल्कुल मत छोड़िएगा। जीवन में हमेशा आगे बढ़ने की कोशिश करिएगा और लाइफ में वही कार्य करिएगा जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो, जो आपके लिए स्पेशल हो। जीवन में आप आगे बढ़ने की कोशिश करिए, लाइफ में आप आगे बढ़ने की कोशिश करिए और हमेशा अच्छा कार्य करिए, ठीक है। अपने हौसलों को बरकरार रखिए। एक ही लक्ष्य पर आपको ध्यान देना होगा और उससे संबंधित बातों पर बार-बार विचार करोगे तो नेगेटिविटी बढ़ेगी। काम पर ध्यान दें, जो बातें आपके पक्ष में हो रही हैं उन पर अगर आप काम करेंगे तो सोच में बदलाव आएगा। जिस प्रकार से आप काम कर रहे हैं उससे काफ़ी बदलाव आएगा, आत्मविश्वास बढ़ेगा। मित्रों के साथ बिताए हुए समय की वजह से प्रसन्नता भी मिलेगी। आपकी मुख्य समस्या सुलझाने के लिए आपको काम पर ध्यान देना होगा। सतर्कता जरूरी है। जीवन के जिस बड़े उद्देश्य को आप हासिल करना चाहते हैं उसके लिए अपनी खूबियों पर ध्यान दें। काम के लिए खुद को प्रेरित करें। अपनी समस्याओं के लिए अन्य लोगों को जिम्मेदार ठहराना गलत है। जब तक आप खुद की जिम्मेदारियां नहीं समझेंगे तब तक परिस्थिति में बदलाव नहीं होगा। आपकी परिस्थिति के लिए आपके विचार जिम्मेदार हैं, इसलिए अपने विचारों को चेंज करिए। विचार जैसे ही चेंज होंगे परिस्थितियां ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगी, अवसर ऑटोमेटिक मिलना शुरू हो जाएंगे और लाइफ में ऑटोमेटिक आप आगे बढ़ना शुरू हो जाओगे। अगर जीवन में कुछ अच्छा करना चाहते हो, लाइफ में कुछ अच्छा करना चाहते हो, जीवन में कुछ अच्छा करना चाहते हो तो आपको अपना समय परिवर्तित करना होगा। आगे आपको जीवन में कुछ नया करना होगा और लाइफ में हमेशा वही कार्य करना होगा जिसमें आपको इंटरेस्ट है। समय बहुत कीमती है, बहुत अच्छा समय है। जीवन में बहुत जल्दी आप आगे बढ़ेंगे और लाइफ में कभी भी कोई ऐसा कार्य ना करें जो कहीं ना कहीं आपको नुकसान दे रहा हो। समय देखिए बहुत कीमती है, समय को समझने की कला आपके अंदर होनी चाहिए। जब तक आप इस कला को नहीं समझेंगे कि आप कैसे आगे बढ़ रहे हैं, क्या आपको इंटरेस्ट है, आपकी स्किल्स क्या है, स्किल्स को किस तरह से आप बेस्ट बना सकते हैं, जब तक ये चीज़ें आप नहीं सोचेंगे आप जीवन में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। लाइफ में अगर आगे बढ़ना है तो आपको सबसे पहले कुछ अच्छा सोचना होगा, कुछ अच्छा करना होगा। जीवन में कुछ अच्छा करने के लिए, जीवन में कुछ अच्छा सोचने के लिए आपको मेडिटेशन, योगा करना होगा, पॉजिटिव रहना होगा, तब जाकर के आप लाइफ में कुछ अच्छा कर पाओगे, कुछ अच्छा सोच पाओगे। तो पॉजिटिव रहें, आगे बढ़ें और वही करें जो आपके लिए सही हो, दूसरों के लिए सही हो, परिवार के हित के लिए हो। सेकंड नंबर की अगर हम बात करें, जिन्होंने भी ब्लू कलर का फूल चूज़ करा है, तो आपके लिए यही कहना चाहूँगी दोस्तों कि बहुत जल्द आपके जीवन में बदलाव आपके लिए महसूस होने वाला है। आपकी लाइफ में बहुत जल्दी चेंजेस आने वाले हैं। जीवन में काफ़ी कुछ बदलाव आपको महसूस होने वाले हैं और अगले कुछ घंटों में आपको खुशखबरी मिलने वाली। ये खुशखबरी आपकी लाइफ को पूरी तरह से बदल देगी, पूरी तरह से आपकी लाइफ को चेंज कर देगी और ये चेंजेस कहीं ना कहीं आपके जीवन में बहुत सारा बदलाव लेकर के आएंगे। बहुत सारी चीज़ें आपकी लाइफ में आप चेंज करेंगे। देखिए, चेंजेस तो बहुत हैं आपकी लाइफ में और बस सब कुछ आपको चेंज करते रहना होगा। प्रकृति कुछ घंटों में आपको जो खुशखबरी देने वाली है, उस खुशखबरी के लिए आपको हमेशा आगे बढ़ने की कोशिश करनी होगी, अपने लक्ष्य पर ध्यान देना होगा। मिलने वाले हर एक अवसर का आप इस्तेमाल करते हुए जीवन में बदलाव करें। किसी के सामने दिखावा ना करें। काम से जुड़ी जिम्मेदारियों का ठीक से अंदाज़ा ना लगाने से आपको क्षमता से अधिक काम मिलेगा। अपने निर्णय को परख कर आगे बढ़ें। जीवन के लिए हमेशा अच्छा सोचें, लोगों पर निर्भर रहना सही नहीं है। अपनी समस्या खुद ही हल करें। यदि आप प्रॉपर्टी या किसी अन्य बड़े निवेश के लिए विचार कर रहे हैं तो निर्णय लेते समय हड़बड़ी ना करें। काम में सकारात्मकता देखने की कोशिश करें। दूसरों की वजह से खुद को नेगेटिव ना बनाएं। जिस प्रकार से आप खुद को बदलेंगे उसी प्रकार से आप सकारात्मक रहेंगे। करियर के लिए अगले कुछ दिन उपयुक्त साबित होंगे। अपनी समस्याओं का कारण जानने के लिए आप पहले तो विचार करें, देखिए भाई समस्याओं का रीजंस क्या है, कहीं हमारी नेगेटिव सोच ही तो हमारी समस्या नहीं है। इसलिए सबसे पहले अपनी सोच को बदलें। जीवन में आप ज़रूर आगे बढ़ेंगे। अगले कुछ घंटों में कुछ इस तरह की वीडियोस, कुछ इस तरह के फ़ोटोज़ या कुछ इस तरह की बातें आपके सामने आएगी जो कहीं ना कहीं आपकी लाइफ को चेंजेस करेगी। आपकी अपेक्षाएं काफ़ी बड़ी हैं, इसलिए क्षमता के अनुसार काम करें। नई बातें सीखने को मिलेगी। अपने काम की तुलना कभी भी अन्य लोगों के साथ ना करें। यदि किसी व्यक्ति को आपकी पसंद का काम मिला है तो जलन की भावना ना रखें। ये जलन की भावना आपको डुबो सकती है, जलन की भावना आपको बर्बाद कर सकती है। पार्टनर से आपको प्रशंसा प्राप्त होगी। परिवार के लोगों के साथ हुए विवादों को भूलने की कोशिश करें। लोगों के लिए मन में कटुता ना रखें। कौन लोग आपके लिए सही हैं और किन लोगों की संगत के कारण आपका नुकसान हो रहा है, इस बात को समझकर संगत में बदलाव करने की भी कोशिश करें। जैसे लोगों के साथ आप जुड़े रहेंगे वैसी आपकी सोच रहेगी। मीडिया क्षेत्र से जुड़े लोगों को काम के कारण प्रशंसा और अवार्ड मिलेगा। लव रिलेशनशिप में उतार चढ़ाव भी नज़र आएगा, काफ़ी कुछ चेंजेस भी आपको नज़र आएंगे। देखिए, इसी के साथ व्यवहारिक कामों के बीच आपका कोई महत्वपूर्ण काम भी छूट सकता है, जिससे बड़ा नुकसान होगा। तो रूटीन को ठीक रखें। कोई भी योजना बनाते समय अपने फैसलों को प्रायोरिटी पर रखें। कुछ दिक्कतें रहेगी, ईगो और गुस्से से बचें। संबंध अच्छे रखने होंगे तो बेहतर होगा। छोटी मोटी नकारात्मक बातों को आप नज़रअंदाज कर पाएंगे। इसी के साथ स्वार्थ को खुद पर हावी ना होने दें।
ये समय बिगाड़, आप जो समय है उसे बहुत ज़्यादा बिगाड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा मिसयूज्ड कर रहे हैं। फ़िलहाल जो अगले कुछ घंटे आपके लिए बहुत सारी उम्मीदें लेकर के आ रहे हैं, बहुत सारा खुशियाँ लेकर के आ रहे हैं, बहुत सारे अवसर लेकर के आ रहे हैं, तो इन सब का अच्छे से इस्तेमाल करें, इन अवसर का अच्छे से इस्तेमाल करें, समय का अच्छे से इस्तेमाल करें, तो आप जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। अगर आपको जीवन में आगे बढ़ना है तो आपको बहुत कुछ सीखना होगा, बहुत कुछ नया करना होगा। जब तक आप नया करेंगे नहीं, नया सीखेंगे नहीं, तब तक जीवन में आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। ठीक है, तो वीडियो बहुत ही अच्छी है, पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।